हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल learn technical में। फिर से दोस्तों नई रिक्रूटमेंट की इंफॉर्मेशन लेके आया हूँ। tata consultancy services की तरफ से, TCS की तरफ से दोस्तों तीन हायरिंग्स जो है वो अनाउंस करी गई हैं। पहली जो है वो बीसीए और बीएससी कैंडिडेट के लिए है, दूसरी जो है वो एमबीए कैंडिडेट के लिए और तीसरी जो है वो बीई बीटेक, इसके अलावा जो है वो एमसीए, एमएससी उन लोगों के लिए है। तो डिटेल में हम लोग बात करेंगे इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में। तो उससे पहले मैं बता देता हूँ कि फ्रेशर्स के लिए रिक्रूटमेंट है, एक्सपीरियंस्ड कैंडिडेट के लिए रिक्रूटमेंट है। इसके अलावा एप्लीकेशन फ़ीस बिल्कुल भी नहीं है और लास्ट डेट जो है वो 30 नवंबर रखी गई है। बाकी हर एक पोस्ट के लिए अलग क्वालिफिकेशन है, यानी कि हर एक हायरिंग के लिए अलग क्राइटेरिया है। तो एक एक करके हम लोग जो है वो तीनों रिक्रूटमेंट के बारे में बात करेंगे, तीनों हायरिंग्स के बारे में बात करेंगे। तो शुरू से लेकर लास्ट तक वीडियो को कंप्लीट देखिएगा ताकि आपको हर एक चीज़, हर एक डिटेल का पता चल जाए। और लास्ट में मैं ये भी बता दूंगा आपको कि आपको registration जो है वो कैसे करना है और अगर आप पहले से रजिस्टर्ड हैं तो आपको लॉगिन जो है वो कैसे करना है। तो सबसे पहले दोस्तों बात करते हैं, ये हायरिंग है स्मार्ट हायरिंग बीसीए और बीएससी कैंडिडेट के लिए। अगर आपने 2020, 2021, 2022 में बीसीए या बीएससी करी है या आप 2022 में पास आउट होने वाले हैं तो आपके लिए बढ़िया मौका है, आप एलिजिबल अप्लाई कर सकते हैं। आपने बीसीए कर रखी है या बीएससी कर रखी है मैथ में, स्टैटिस्टिक्स में, इसके अलावा फिजिक्स में, केमिस्ट्री में, इलेक्ट्रॉनिक्स में, बायोकेमिस्ट्री में, कंप्यूटर साइंस में, IT में, आप एलिजिबल अप्लाई कर सकते हैं। बैच आपको पता है 20, 21 और 22 होना चाहिए। अगर आपका सिलेक्शन इसमें हो जाता है, आपकी परफॉर्मेंस अच्छी रहती है तो यहाँ पे मौका मिलेगा आपको, TCS का हिस्सा बनेगा, TCS इग्नाइट में जो है आपको काम करने का मौका मिलेगा और TCS में अगर काम करने का मौका मिलता है तो सैलरी आपको अच्छी खासी मिलती है। लेकिन यहाँ पे टेस्ट लिया जाएगा, अगर आप जो है वो टेस्ट देना चाहते हैं तो आप रजिस्टर कर सकते हैं। लास्ट डेट आप देख सकते हैं 30 नवंबर जो है वो रखी गई है। इसके अलावा इंटरव्यू की डेट अभी जो है वो अनाउंस नहीं हुई है और ना ही दूसरी डेट अनाउंस हुई है। तो अगर आपने registration अब तक नहीं करा है तो आप ज़रूर जो है वो कर लीजिए। registration 30 नवंबर तक ओपन है। इसके अलावा पहले भी थी, अगर आपने पहले से करा हुआ है तो आपको करने की ज़रूरत नहीं है। ये एक तरह से फेज़ टू है, जिन लोगों ने नहीं करा है वो लोग जो है वो कर सकते हैं। इसके अलावा आप भी करके देख लीजिएगा। इसके अलावा दोस्तों आपकी एकेडमिक कैरियर में जो है वो दो साल से ज़्यादा का गैप जो है वो नहीं होना चाहिए, ऐसा उन्होंने यहाँ पे बताया है। बाकी 50% आपके जो है वो थ्रू आउट एकेडमिक कैरियर में होने चाहिए। टेंथ में, ट्वेल्थ में, ग्रेजुएशन में आपके 50% मार्क्स या सी जी पी ए 5 जो है वो होना चाहिए। इसके अलावा यहाँ पे जो है वो एक एक्टिव बैकलॉग जो है वो है तो चल जाएगा, लेकिन उसको भी आपको क्लियर करना पड़ेगा। लेकिन अगर एक से ज़्यादा है तो आप अप्लाई नहीं कर पाएंगे। इसके अलावा दोस्तों जो है वो दो साल से ज़्यादा का गैप जो है आपका नहीं होना चाहिए, अगर है तो आप अप्लाई नहीं कर सकते हैं। एप्लीकेशन फ़ीस बिल्कुल भी नहीं मांगी गई है और आपने इससे ज़्यादा क्वालिफिकेशन नहीं करी होनी चाहिए। कोई भी हाई हाईएस्ट क्वालिफिकेशन आपने करी हुई है, आप एलिजिबल नहीं है। टेस्ट पैटर्न की बात करें तो टेस्ट आपका ज़रूर होगा, जिसमें वर्बल एबिलिटी आएगा, रीजनिंग एबिलिटी आएगा, न्यूमेरिकल एबिलिटी आएगा, 120 मिनट का टाइम मिलेगा और 80 क्वेश्चन जो है होने वाले हैं। इसके अलावा दोस्तों अगर आप इसके लिए आवेदन करना चाहते हो तो आपको सबसे पहले TCS next step portal पे जाके यहाँ पे हेयर पे क्लिक करिएगा। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे अलग अलग, आप जाके registration कर लीजिएगा। वहाँ पे आपको रजिस्टर करना है अगर आपने पहले से अप्लाई नहीं करा है। अगर आपने पहले से अप्लाई कर रखा है यानी कि रजिस्टर आपने कर रखा है तो आपके पास लॉगिन और पासवर्ड होगा, उसी लॉगिन से आप लॉगिन करिए और अप्लाई फॉर ड्राइव पे क्लिक करके आप अप्लाई कर सकते हैं। और जो लोग फर्स्ट टाइम अप्लाई करेंगे उनको रजिस्टर करना पड़ेगा, जो मैं वीडियो के लास्ट में आपको बताऊंगा कि आपको registration कैसे करना है। तो रजिस्टर करने के लिए आपको IT section में ही रजिस्टर करना है। दो सेक्शन मिलेंगे आपको और IT में करना है, वो वीडियो के लास्ट में आपको जरूर बताऊंगा। तो ये थी दोस्तों स्मार्ट हायरिंग का। अब बात करते हैं दोस्तों यहाँ पे एमबीए हायरिंग, जिन लोगों ने एमबीए कर रखा है किसी भी स्पेशलाइजेशन में उनके लिए ये रिक्रूटमेंट है। बैच आप देख सकते हैं 2020, 2020 और जो लोग 2022 में जो है वो पास आउट होने वाले हैं वो लोग एलिजिबल अप्लाई कर सकते हैं। टेस्ट की डेट अनाउंस नहीं करी गई है, इंटरव्यू की डेट भी अभी अनाउंस नहीं करी गई है। बाकी 30 नवंबर 2021 को आप जो हैं वो लास्ट डेट रखी गई है, आप इस 30 नवंबर तक अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों अगर बात करें यहाँ पे एज लिमिट की तो 18 साल मिनिमम रखी गई है और 28 साल मैक्सिमम रखी गई है। और जो पिछली रिक्रूटमेंट थी उसमें भी एज का क्राइटेरिया लगभग सेम ही था। अगर आपने एमबीए कर रखी है, एमएमएस कर रखी है 2 साल की, पीजीडीबीए कर रखी है, पीजीडीएम कर रखी है, मार्केटिंग में, फाइनेंस में, ऑपरेशंस में, सप्लाई चेन मैनेजमेंट में, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में, जनरल मैनेजमेंट में, बिजनेस एनालिस्ट में, प्रोजेक्ट मैनेजमेंट में आप अप्लाई कर सकते हैं 2020, 2021 और 2022 बैच वाले। इसके अलावा बी बी टेक बैकग्राउंड जो है वो होना चाहिए एमबीए से पहले, तो ही आप अप्लाई कर सकते हैं। इंटीग्रेटेड एमबीए हो तो अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो आप कर सकते हैं, लेकिन आपके जॉब रोल से रिलेटेड एक्सपीरियंस होना चाहिए, तभी आप एज ए एक्सपीरियंस कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। अभी फ्रेशर्स के बारे में यहाँ पे नहीं लिखा है, लेकिन आप अप्लाई करके देखिएगा, फ्रेशर्स के लिए भी यहाँ पे रिक्रूटमेंट होने वाली है क्योंकि उन्होंने 2022 बैच भी मांगा है। तो यहाँ पे कोई भी पोस्ट क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस के बारे में नहीं लिखा है। बाकी अगर आपके पास है तो अच्छी बात है, नहीं है तो भी आप अप्लाई कर पाएंगे, रजिस्टर करके अप्लाई कर दीजिएगा। यहाँ पे दोस्तों टेस्ट डिटेल की बात करें तो 47 क्वेश्चंस आएंगे, 90 मिनट का टाइम मिलेगा, वर्बल एप्टीट्यूड होगा, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड होगा, बिजनेस एप्टीट्यूड होगा। अभी यहाँ पे दोस्तों हो सकता है आपका टेस्ट जो है वो घर पे ही ऑनलाइन मोड से ही ले लिया जाए, ये भी चीज़ ध्यान में रखिएगा। अब बात करते हैं दोस्तों यहाँ पे TCS off campus hiring की। ये बी बी टेक वालों के लिए है, 2 साल तक का एक्सपीरियंस यहाँ पे लिखा गया है, फ्रेशर्स के बारे में कुछ भी नहीं लिखा गया है। लेकिन पिछली बार जब ये रिक्रूटमेंट निकली थी तो फ्रेशर्स के लिए थी और ये फेज़ 2 है। इससे पहले सितंबर में भी रिक्रूटमेंट आई थी, बहुत सारे लोगों ने आवेदन करा था। अगर आपने आवेदन नहीं करा है तो दोबारा से मौका है, आप ज़रूर TCS off campus drive में इस वाले में अप्लाई कर सकते हैं। B B tech, M E M tech, M C A, M S C 2020 और 2021 यही लोग अप्लाई कर सकते हैं। यानी कि अगर आपका बैच जो है वो 2022 में आप पास आउट होने वाले हैं तो आप अप्लाई नहीं कर सकते। तो ये फेज़ टू है। फेज़ वन में काफ़ी लोगों ने आवेदन करा था, आपने करा हुआ है तो आप रहने दीजिए, क्योंकि आपका जो है अगर आपका सिलेक्शन हुआ है तो आपको टेस्ट के लिए मेल आ गया होगा। लेकिन जिन लोगों ने नहीं करा है वो लोग इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। सिक्सटी परसेंट मार्क्स या सिक्स सी जी पी ए के साथ आप अप्लाई कर सकते हैं और सिक्सटी परसेंट मार्क्स आपके टेंथ में भी होने चाहिए, ट्वेल्थ में भी होने चाहिए, जो भी ग्रेजुएशन आपने करा उसमें भी होने चाहिए। प्रायर एक्सपीरियंस दो साल तक का उन्होंने मांगा है, यानी कि दो साल तक का आपके पास एक्सपीरियंस है, आप अप्लाई कर सकते हैं। सिक्स मंथ का है, एक साल का है, हो सकता है वो कंसीडर करें, लेकिन यहाँ पे दो साल तक का एक्सपीरियंस उन्होंने मांगा है। एज लिमिट सेम अठारह से अट्ठाईस साल मांगी गई है, आप चाहें तो अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे जो है वो फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस में उन्होंने बहुत सारी चीज़ें बताई हैं। अगर आपको कुछ समझ में ना आए तो इस सेक्शन में जाके आप ये सारी चीज़ें रीड कर सकते हैं, आपको पता चल जाएगा। और आईटी में आपको अप्लाई करना है वो मैं अभी आपको बताने वाला हूँ। यहाँ पे भी रजिस्ट्रेशन सेम तरीके से आपको करना है। जैसे ही आप लिंक पे क्लिक करेंगे उसके बाद आप यहाँ पे आ जाएंगे। अप्लाई ऑनलाइन के लिंक पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे रजिस्टर नाउ पे अगर आप फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं, अगर आपने पहले से यहाँ पे अप्लाई करा हुआ है और आप सिक्स मंथ के बाद एक साल के बाद दोबारा से अप्लाई करने वाले, तो पुराने लॉगिन के साथ अप्लाई करने के लिए यहाँ पे ऊपर आपको लॉगिन करके सीधा अप्लाई ड्राइव पे क्लिक करके अप्लाई कर देना है। बाकी जो लोग फर्स्ट टाइम है वहाँ पे रजिस्टर नाउ पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आईटी सेक्शन पे आपको क्लिक करना है, बीपीएस में क्लिक नहीं करना है, आईटी पे क्लिक करना है। उसके बाद आप यहाँ पे इस पेज पे आ जाएंगे और यहाँ पे आपको रजिस्ट्रेशन करना है। जो भी आपकी क्वालिफिकेशन है, आपकी डेट ऑफ बर्थ, सारी चीज़ें लिख के आपको कर देनी है। और अगर आपको इस टाइम पे भी लगे कि आपके पास पुराना लॉगिन आईडी है तो आप यहाँ पे ऊपर लॉगिन पे क्लिक करके लॉगिन कर सकते हैं, आपको बार बार रजिस्ट्रेशन करने का ज़रूरत नहीं है। तो ये दोस्तों तीन रिक्रूटमेंट ड्राइव्स हैं, तीन ऑफ कैंपस ड्राइव है। अगर आप तीनों में से किसी में भी पार्टिसिपेट करना चाहते हैं, तीनों के अलग अलग लिंक डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे, जिसमें कि आपको सारी जानकारी हमारी वेबसाइट पर मिलेगी। और उसके बाद आप सीधा अप्लाई पे क्लिक करके इसके लिए रजिस्टर कर सकते हैं, लॉगिन करके अप्लाई कर सकते हैं। अगर इनमें से आपका किसी में भी सिलेक्शन होता है तो अच्छी खासी सैलरी पे आपको मौका मिलेगा TCS जैसी बड़ी कंपनी में, tata consultancy services जैसी बड़ी कंपनी में काम करने का, और सैलरी पैकेज भी आपको काफ़ी अच्छा मिल जाएगा। और एप्लीकेशन फ़ीस बिल्कुल भी नहीं है। और यहाँ पे किसी भी तरह का दो रिक्रूटमेंट में तो किसी भी तरह का एक्सपीरियंस नहीं मांगा, क्योंकि उसमें फाइनल ईयर वाले एलिजिबल है, 2020 बैच वाले एलिजिबल हैं, तो उसमें तो आप फ्रेशर बिल्कुल एलिजिबल हैं। बाकी एक रिक्रूटमेंट का वो जो है वो थोड़ा सा है, बाकी आप अप्लाई अप्लाई करने जाएंगे तो आपको पता चल जाएगा। तो यही था दोस्तों आज की इस वीडियो में। थैंक यू वेरी मच इस वीडियो को देखने के लिए। और अगर वीडियो से रिलेटेड आपके कुछ क्वेश्चंस हैं तो आप कमेंट सेक्शन में पूछिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलेंगे ऐसी किसी नई Job Update के साथ दोबारा से, तब तक आप अपना ख्याल रखिए।